आधे घंटे की बारिश और चरखी दादरी शहर हुआ जलमग्न। 1 सितंबर के बाद एक बार फिर 21 सितंबर को आधे घंटे की बारिश ने ही प्रशासन के जल भराव की समस्या को दूर करने के लिए किए गए पुख्ता दावों की पोल खोल दी। जहां प्रशासन लगातार जल निकासी के दावे कर रहा था, लेकिन आधे घंटे की बारिश में ही चरखी दादरी शहर पानी से लबालब भर गया। चरखी दादरी में लगातार जल भराव की समस्या से निजात दिलाने को विपक्षी पार्टियां, सामाजिक संगठन व व्यापारिक संगठन आवाज उठाते रहे हैं, परंतु पिछले लगभग 50 दिनों से चरखी दादरी का हाल बेहाल है और केवल प्रशासन से पुख्ता इंतजाम करने के आश्वासन ही मिल रहे हैं। प्रशासन जहां लाखों रुपए लगाकर जल निकासी की बात कर रहा है, तो वहीं कुछ देर की बारिश प्रशासन के सभी दावों को फेल कर देती है। आज हुई आधे घंटे की बारिश के बाद चरखी दादरी के परशुराम चौक, रोहतक रोड, पुरानी सब्जी मंडी के आसपास की मार्केट, लाला लाजपत राय चौक, काट मंडी और चरखी दादरी की अलग अलग रिहायशी कॉलोनियों में पानी भर गया। जल भराव की वजह से व्यापारिक प्रतिष्ठानों में पानी घुस गया, जिससे व्यापारियों को एक बार फिर नुकसान उठाना पड़ सकता है। 20 दिन पहले हुई बारिश की वजह से हुए नुकसान से जहां व्यापारी वर्ग उबर नहीं पाया था, तो वहीं इसी दौरान एक बार फिर जल भराव होने की वजह से व्यापारियों को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। कांग्रेस नेता अजीत फोगाट ने बारिश के बाद चरखी दादरी में हुए जल भराव को लेकर कहा कि चरखी दादरी का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जहां जल भराव ना हो। चरखी दादरी में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे हालात 1995 में आई बाढ़ के दौरान भी नहीं बने थे। उन्होंने सरकार से उच्च स्तरीय अधिकारी को चरखी दादरी की जल भराव की स्थिति से निपटने के लिए लगाने के साथ अलग से बजट देने की मांग भी उठाई।
नहीं, कोई कार्य नहीं किया। आप चल के देखिए। अब कई पत्रकार साथी हमारे साथ भी थे, तो उनके सामने हमने ये हालात दिखाए हैं दादरी के। कोई भी जगह दादरी की, आज दादरी शहर जहाँ तक बसा हुआ है, उस दादरी शहर के अंदर कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ 3 फुट पानी ना खड़ा हो। बाढ़ जैसे हालात हैं। ऐसे बुरे हालात तो कभी 95 में जब यहाँ दादरी के अंदर बाढ़ आई तब भी नहीं थे, इतने बुरे हालात यहाँ हैं, क्योंकि पानी यहाँ एकत्रित हो चुका है। इस पानी के अंदर ये पानी सड़ चुका है, बदबू पानी के अंदर आती है और इस पानी से बहुत भयंकर बीमारी और कोई ना कोई महामारी फैलने का डर है और लोगों में डर और भय का माहौल बन चुका है। प्रशासन बहुत बड़े स्तर पर यहाँ एक बहुत बड़ा बजट मुख्यमंत्री जी से मांग करते हैं कि यहाँ एक बहुत बड़ा बजट दें, स्पेशल अधिकारी की, नोडल अधिकारी की ड्यूटी लगाएं, जो चंडीगढ़ लेवल का एक अधिकारी हो, जो इस सारे सिस्टम को पानी की निकासी के प्रबंध करे और यहाँ जो जल भराव की समस्या जो बनी हुई है उसका परमानेंट सोर्स यहाँ निकाले, ताकि इस दादरी के लोगों को राहत मिल सके।